हेलो फ्रेंड्स क्या आप भी क्रेट करना चाहते हैं अपने यूटिब चैनल का इंट्रो कुछ इस तरह का? वैसे मेरे चैनल पर इंट्रो नहीं आता है स्टार्टिंगे मैंनेट कुछ वीडियोस पर ट्राई किया था बट मुझे ज्यादा सुटेबल नहीं लगा मुझे डाइटली बोलना ज्यादा बेटर लगा लेकिन अगर आपको पसंद है तो आप अपने चैनल का इंट्रो कर सकते हैं और कुछ काटेगरीज के चैनल होते हैं जिन पर इंट्रो काफी ज्यादा सुटेबल लगता है इस वीडियो में मैं बताऊंगे आपको ऐसे 3 best android application जिनसे आप एक अमेजिंग सा इंट्रो केट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं तुराल स्टार्ट स्टार्ट करते हैं अपने थर्ड अप्लिकेशन से हमारा 3 application है legend आपको जाना है playstore पर और search करना है legend इस नाम से आपको three application बिल जाएंगे आपको ये वाला application इंस्ट्ल कर लेणा है और open करने के बाद आपको select करना है intro maker जैसे ही आप application को open करेंगे आपके सामने धेर सारी templates open हो जाएगी जिसमें साथ आप अपने choice की template चूज कर सकते हैं अपने intro के लिए आप new, special, suggested, animated इन सारी template में से चूज कर सकते हैं आप देख सकते हैं कितनी सारी templates हमारे सामने open हो गई हैं तो suppose करते हैं हम यह वले template को open कर लेते हैं तो choose करने के बाद आपको करना है edit और आप देख सकते हैं हमें धेर सार option मिल जाते हैं जिससे आप इस template को edit कर सकते हैं आप style चेंज कर सकते हैं, color चेंज कर सकते हैं, font चेंज कर सकते हैं और आप text भी चेंज कर सकते हैं तो जो भी text आपको write down करना है आप change कर सकते हैं आप अपने channel का name write कर सकते हैं और animation भी आप change इसमें कर सकते हैं तो काफी सारे option आपको इसमें मिल जाते हैं, जिससे आप एक amazing intro create कर सकते हैं. So friends, intro create करने के बाद, जो भी changes आपको करने हैं, और उसके बाद आपको इसमें export का option मिल जाते हैं, जिसमें आप 1080 resolution में इसको export कर सकते हैं, जिसके quality में अच्छी मिल जाती हैं. So friends, यह था हमारा third application, काफी simple और easy है इसको use करना, और यह एकदम free है, आपको इसमें कुछ भी purchase करने की need नहीं है, लेकिंग इसमें आपको काफी ज़्यादा ads देखने को मिलेंगे, और आपको watermark remove करने के लिए भी add watch करना पड़ेगा. So move करते हैं अपने second application पर, हमारा second application है pixel flow. So friends, यह application काफी ज़्यादा amazing है, और काफी ज़्यादा professional है. So friends, जैसे आप application को open करेंगे, आपके सामने धेर सारी templates open हो जाएंगी. और आप देख सकते हैं, इसमें हमें एकदम professional categories मिल जाती हैं. और जो इसके templates हैं, वो भी एकदम higher level की हमें इसमें मिलती हैं. तो यह application काफी ज़्यादा best है intro making के लिए. Friends, आप देख सकते हैं, इसमें में general category मिल जाती है, minimal design मिल जाता है, technology मिल जाती है, celebration और greeting मिल जाता है, cooking मिल जाता है, gaming channel के regarding मिल जाती है. तो जो भी आपकी channel की category हैं, आप उसको select करके integrate कर सकते हैं. और इसमें में काफी जादा अच्छी templates मिल जाती हैं. Personally, काफी बढ़िया लगा मुझे ये वाला application, suppose करी हम इस वाले template को choose कर लेते हैं, इसमें काफी सारे changes कर सकते हैं, आप इसमें text, font, background change कर सकते हैं, आप इसमें audio डाल सकते हैं, तो ये सारे options आपको इसमें edit करने के लिए मिल जाते हैं. Friends, next हम इसको जब export करेंगे, तो इसमें भी हमें काफी हायर resolution में save करने का option बल जाता है, तो ये application काफी जादा best है. और इसमें हमें raw templates में मिल जाती हैं, जिनको आप अपने हिसाब से edit कर सकते हैं. So friends, ये था हमारा second application और काफी ज़्यादा professional था, इसमें हमें काफी अच्छी templates मिल जाती हैं, और काफी simple और easy है इसको भी use करना. तो move करते हैं अपने first application पर, हमारा first application है hypertext. Personally friends, मैं इसको use कर रही हूँ अपने social media के लिए. Friends, आपने देखा होगा जितने ही मेरे subscribe button है, मेरा intro है, मेरा introduction है, सारी चीज़े मैंने इसी application से create की हुई है. तो यह application काफी ज़्यादा best है. Friends, जैसे आप इसको open करेंगे, आपको इसमें animation, intro, instagrams, top पर return मिल जाते हैं. So friends, आप इस application से intro is नहीं, काफी सारी चीज़े भी कर सकते हैं. आप title लिख सकते हैं, अपने channel के लिए, social media share कर सकते हैं, lower third, fire, quote write कर सकते हैं, logo create कर सकते हैं, आपको इसमें YouTube को option मिल जाता है, message, subscribe button create कर सकते हैं, shop, काफी सारी option आपको इसमें मिल जाते हैं. और जो इसके intro's के templates हैं, वो भी काफी जादा professional है. So friends, personally मुझे काफी जादा पसंद है यह अप्लिकेशन, और आप देख सकते हैं, कितने सारी templates हमें इसमें मिल जाती हैं. आप इससे अपना giving का intro create कर सकते हैं, आप technical channel का intro create कर सकते हैं, cooking channel का, traveling channel का, तो इसमें भी आपको categories मिल जाती हैं, और इसमें आपको काफी सारे option मिल जाते हैं, edit करने के लिए. तो जैसे ही आप template को download करेंगे, आप इसमें green screen को भी select कर सकते हैं, आप इसमें audio डाल सकते हैं, font change कर सकते हैं, text change कर सकते हैं, animation change कर सकते हैं, तो इसमें भी काफी अच्छी options हमें मिल जाते हैं. So friends, hypertext application काफी जादा बढ़िया application, आप इससे intros दी नहीं, instagram stories भी create कर सकते हैं, और भी काफी सारी चीज़ें आप इस application से कर सकते हैं, तो friends, यह application काफी बढ़िया हैं. So friends, यह थी आज की हमारी वीडियो, अगर आपको वीडियो helpful लगी हो तो वीडियो का like कर देना, अगर आप चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर देना, बिलते हैं आप से एक ऐसी ही another वीडियो में.